तो भईया फाइनली जूनियर NTR की देवरा मुवी ठीटर्स में रिलीज हो चुकी है तो अभी की टाइम में जूनियर NTR की एज 41 एर है लेकिन देवरा मुवी में इनकी फाइट और इनरजी लेवल को देखकर आप लोग हैरान हो जाओगे वेल मेरा नाम है समीर कुरैसी और आप सभी का स्वागत है डिकने गिमर चैनल पे तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जूनियर NTR की देवरा मुवी के बारे में तो चलिए वीडियो की स्टार्टिंग सुरू से सुरू करते हैं देखिए अभी के टाइम में अगर किसी इंडेस्टरी का क्रेज है तो वो सिर्फ और सिर्फ साउथ मुवी का क्रेज है और साउथ हमेशा से अपनी ब्लॉक्बिस्टर मुवी के लिए जाना जाता है लेकिन इस बार उन्हों ने मुवी की स्टोरी समुंदर पर next level की रखी है देखे मुवी की starting होती है एक समुंदर से जहां पर समुंदर के पानी के साथ साथ आए दिन खून भी बहती रहती है देखे जूनियर एंटियार जो कि इस समुदर के रखवाले हैं और अगर समुदर में किसी बुरे लोग की एंट्री होती है तो वो उन्हें वही पर धोधा के समुदर में डाल देते हैं और इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि इस मुवी में हीरो वर्सेस विलन का कोई स्कोप ही नहीं बचता है क्योंकि जूनियर देवरा अपने पापा से ही नफरत करने लगते हैं बाकी सिप वाले सिंस को इतने बड़िया तरीके से सूट किये है जो कि एकदम नेक्स्ट लेवल का है बाकी बात करें इस मुवी में विलन की तो इस मुवी में विलन सैफ अली खान है और इस मुवी का एक और असली हीरो कौन है पता है? बाई साब इस मुवी का एक और असली हीरो अनिरूद्ध है बाई साब इस मुवी को देखकर मुझे काफी मजा आया है और इस मुवी का कहानी भी एकदम नेक्स्ट लेवल का है बाकी बात कर इस मूवी के बजट की तो पूरे 308 करोर रुपे हैं देखे कल की 2898 AD मूवी के बाद ये पहले दिन सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली दूसरी मूवी बन गई है क्योंकि ये रिलीज होने से पहले ही अपने एडवांस बुकिंग में 38 करोर से ज़्यादा की कमाई की है त्रीपल आर के सूपर सक्सिस के दो साल बाद जूनियर NTR की देवड़ा मूवी को लेकर फैंस में काफी ज़्यादा एकसाइटेड बना हुआ है क्योंकि ये पहले दिन सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी के लिस्ट में सामिल हो चुकी है बागी आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाय एंड टेक कियर